Lady don madam Minz Anuradha Chaudhary शादी करने जा रही हैं। जी हां, और उनकी शादी हो रही है कुख्यात गैंगस्टर चार राज्यों का संदीप उर्फ kala jathedi से। अब तक अनुराधा चौधरी का करीबन 15 साल का सफर जरायाम करा है, गन करा है, सलाखों करा है, लेकिन अब वो शादी के बंधन में बनने जा रही हैं और एक नई जिंदगी की शुरुआत करने जा रही हैं। हमारे साथ बात करने के लिए News18 इंडिया पर अनुराधा चौधरी हैं, जो बहुत जल्द साथ फेरने जा रही हैं। अ, पहले तो आपको शादी की शुभकामनाएं। अभी आपका एक लंबा सफ़र था जो क्राइम की दुनिया का रहा है, आप पे किडनैपिंग के आरोप लगे हैं, बहुत सारी आपने जेल भी गई हैं। अब आप किसी घर की बहू बनने जा रही हैं, एक गैंगस्टर के घर की, और शादी करने जा रही हैं। पहली प्रतिक्रिया?
अ, मैं खुश हूँ और सबसे बड़ी बात तो ये है कि दीपक वासन साहब की कोर्ट ने हमें परमिशन दी है। एक क्रिमिनल का एक प्रोसेस होता है रिहैबिलिटेशन का, पुनर्वास, वो पॉसिबल नहीं हो पाता है क्योंकि लोग डायलॉग तो मारते हैं लेकिन कोई अलाउ नहीं करता है कि वो दोबारा समाज में मेन स्ट्रीम में लौटे। उसके लिए स्टेप्स उठाना या फिर इस तरीके के आदेश देना बहुत चैलेंजिंग काम होता है। उन्होंने हमें अलाउ किया तो मैं काफ़ी खुश हूँ और मुझे लगता है कि हमारे बाद में और लोगों को भी परमिशन मिलेगी और, और लोग भी क्राइम से वापस मेन स्ट्रीम में लौटेंगे।
संदीप उर्फ kala jathedi की कितने साल बाद अपने घर वापसी हो रही है जठेड़ी गांव में?
सोलह साल, शायद सोलह या पंद्रह साल बाद।
तो परिवार के लिए जाहिर तौर पर एक खुशी का मौका है, चाहे उनका बेटा जेल में रहा इतने साल तक और अभी भी जेल ही जाएगा शादी के बाद, क्या कहना चाहेंगे?
जी। उनकी माँ ख़ास तौर से बहुत खुश हैं क्योंकि उनकी इच्छा थी कि उनका बेटा दोबारा वापस उनके पास में आए, ये सब चीज़ें छोड़ के उसका घर बसे, और वो इच्छा पूरी होने जा रही है। तो मुझे लगता है कि गृह प्रवेश के साथ में थोड़ी बहुत इच्छा उनकी पूरी हो जाएगी।
अनुराधा चौधरी मैडम मिंज ने तो क्राइम की दुनिया छोड़ दी, अपराध का रास्ता छोड़ दिया है। आप, हमने आपका पहले भी इंटरव्यू किया था, लेकिन क्या संदीप अब जुर्म का रास्ता छोड़ेंगे? शादी के बाद एक नई जिंदगी की शुरुआत करने की कोशिश करेंगे? जितने मुकदमे चल रहे हैं वो जब खत्म हो जाएंगे या सजा हो जाएगी उनको?
वो छोड़ चुके हैं, उन पे एलिगेशन लग रहे हैं, लेकिन जब इंक्वायरी होती है तो पता चलता है कि वो सिर्फ एलिगेशन है, फैक्ट कुछ भी नहीं है। तो संदीप इन सब चीज़ों से दूर हो चुके हैं।
अ, अनुराधा, आपकी शादी बिल्कुल फिल्मी शादी के तौर पर देखी जा रही है, काफ़ी सुर्खियों में है क्योंकि एक कुख्यात लेडी डॉन रही हैं आप, आपके ऊपर आरोप लगे हैं बहुत सारे। संदीप चार राज्यों के वांटेड रहे हैं, बाद में उन्हें गिरफ्तार किया गया, उन पे बहुत सारे मुकदमे चल रहे हैं। आपकी शादी पर गैंगवार का साया भी मंडरा रहा है, ऐसे भी एजेंसी के सूत्र हैं, बहुत सारी पुलिस वहां पर होगी, क्या आपको डर लग रहा है?
नहीं, डर जैसा कुछ नहीं है।
Delhi डिपार्टमेंट और हरियाणा पुलिस डिपार्टमेंट ने और भी स्पेशल सेल है, क्राइम ब्रांच है और इस तरीके के डिपार्टमेंट ने हमें एश्योरेंस दिया है और मुझे लगा कि मुझे लग रहा है और वाकई में फैक्ट भी यही है कि वो सपोर्ट कर रहे हैं और वो भी चाहते हैं कि हम लोग दोबारा वापस इस दुनिया से निकल के फैमिली और समाज में लौटें और इसके लिए वो हमारी सेफ्टी के बहुत अच्छे से बंदोबस्त कर रहे हैं, तो डर जैसी कोई चीज़ नहीं।
कि, किस तरह के आपको लग रहा है आप लोग भी अपने तरफ से इंतजामात रखेंगे कि कोई शादी में बाराती के तौर पर या कोई ऐसा शख्स जो है जो वहाँ पे माहौल ख़राब ना कर दे, क्योंकि संदीप ने बहुत लोगों का खून बहाया तो जाहिर तौर पर उसके भी जान के दुश्मन बहुत सारे हैं, आपके भी बहुत सारे दुश्मन हैं और ये मौके ऐसे ही मौके की तलाश करते हैं।
पहली बात तो ये गलत है कि संदीप ने कोई खून बहाया है, वो एलिगेशन है, अभी तक कोई प्रूव नहीं हुआ जी।
हाँ, आरोप है, हाँ।
और दूसरी चीज़ नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। security रिलेटेड जो भी चीज़ें हैं वो डिपार्टमेंट को बताई जा चुकी हैं, उन चीज़ों को हम रिवील नहीं कर सकते, वो हमारी हमारी फैमिली की security इश्यूज़ हैं।
आप ये शादी का कार्ड भी हम देख रहे हैं, आपने बहुत सारे लोगों को न्योता दिया हुआ है, दो शादी के कार्ड आपके छपे हुए हैं। कितने आपको लग रहा है कितने गेस्ट आपके शादी में आ रहे हैं? और आप लोगों ने, जैसे हमने देखा आपके घर भी सीसीटीवी कैमरा लगा हुआ है, पूरी चप्पे चप्पे पे आप लोग नज़र रखते हैं क्योंकि शादी का समय है।
नियर अबाउट सौ डेढ़ सौ लोग। और रही बात सीसीटीवी कैमरा की, तो जो गार्डन है वहाँ पे काफ़ी सारे हिडन सीसीटीवी कैमरे भी लगाए हैं, डिपार्टमेंट ने भी लगाए हैं और हमने भी लगाए हैं। तो security बेस्ट है। मुझे नहीं लगता कि जो बेस्ट ऑफिसर्स हैं वो अगर इन सब चीज़ों को डील कर रहे हैं तो कोई कुछ कर सकता है।
अनुराधा, दो दिन की शादी है, छः छः घंटे की पेरोल मिली है, थोड़ा बताएंगे कोर्ट ने क्या कहा है?
कोर्ट ने फर्स्ट डे जो शादी के दिन दी है छः घंटे की दी है। नेक्स्ट डे गृह प्रवेश के लिए उन्होंने तीन घंटे की पैरोल दी है। तो हम लोग गृह प्रवेश करेंगे नेक्स्ट डे। मुझे लगता है कि इतना हमारे लिए काफ़ी है।
अनुराधा, आप तो अब क्राइम की दुनिया छोड़ चुकी हैं, खुली हवा में सांस ले रही हैं, कहीं भी आ जा सकती हैं, लेकिन संदीप ही को क्यों चुना आपने, जो पता नहीं कब बाहर आएगा, इतने मुकदमे उसके ऊपर चल रहे हैं कि भाई उसके साथ ही अब शादी करना है?
हम लोगों की ट्यूनिंग अच्छी है और थॉट्स एक जैसे हैं। दूसरा, वो भी इस सब में फंस गए, मैं भी फंस गई हालात की वजह से, और हम दोनों ही निकलना चाहते थे इन चीज़ों से। तो बस चीज़ें हमें लगा कि हमें इन चीज़ों को छोड़ के आगे बढ़ना चाहिए और हम एक दूसरे को सपोर्ट करते हुए साथ लेके निकल सकते हैं इन चीज़ों से और आगे बढ़ सकते हैं। तो मुझे संदीप से बेस्ट कोई लगा नहीं।
अभी आप हमसे बात कर रही थी, आपने कहा था कि संदीप का नाम बेवजह एक अभी जो मर्डर केस हुआ उसमें जोड़ा गया है, जबकि उसका उससे कोई लेना देना नहीं है, और पुलिस ने उससे जेल में पूछताछ भी की थी तिहाड़ में जाके, तो ये जानकारी मिली थी कि उसका इस हत्याकांड में कोई नाम नहीं आया है।
नहीं, पुलिस ने अपना रूटीन इंक्वायरी की है और वो उनकी ड्यूटी है। बस मीडिया ने कुछ उल्टी सीधी चीज़ें छापी हैं, लेकिन उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जो डिपार्टमेंट है वो प्रॉपर और जो फैक्ट है वो बाहर लेके आता है, तो उस चीज़ को लेके हम इम्पेशेंट नहीं हैं। हम जानते हैं कि सच सामने आएगा और डिपार्टमेंट अच्छे से इंक्वायरी कर रहा है, और जब वो इंक्वायरी कर रहे हैं तो डर जैसी या फिर कोई और चीज़ों का कोई मतलब ही नहीं, मीडिया कुछ भी छापे।
आप वकालत कर रही हैं, पूरी हो गई आपकी? आपने कहा था कि पिछले इंटरव्यू में कि संदीप का केस खुद लड़ेंगी अब आप।
जी हाँ, थोड़ा टाइम बाकी है। मैंने एक इंटरव्यू में भी कहा था कि समय आने पे हम शादी भी करेंगे लीगली। हमने सात फेरे पहले भी लिए हैं, लेकिन अभी हमारी फैमिली और इनके सामने इनके सेटिस्फेक्शन, इनकी खुशी के लिए लेंगे। और लीगली डिपार्टमेंट को भी काफ़ी सारी चीज़ें लगती थी कि ये सब फेक है, ये है, ऐसा कुछ नहीं है, फेक जैसा नहीं है, जो है सच यही है। तो ठीक है, चीज़ें मतलब आगे बढ़ेंगी।
शादी के बाद इसी गांव में, इसी घर में रहेंगे, जठेड़ी गांव के इसी घर में संदीप के? क्या कुछ सोचा आगे प्लानिंग?
नहीं, आ, वो सिक्योरिटी रीज़न से मैं यहाँ नहीं रह पाऊँगी।
शादी के बाद शिफ्ट करेंगे कहीं?
हाँ जी, आ, मैं और इनकी फैमिली कहीं और शिफ्ट करेंगे।
आपको लगता है यहाँ पे थ्रेट परसेप्शन लगातार बना हुआ है?
हाँ, ऐसी चीज़ें कुछ हैं, आ, कर सकता है कोई अटैक, और फिर चीज़ें जिनको हम छोड़ के आगे बढ़ना चाहते हैं उनमें दोबारा घुसना पड़ सकता है, तो ऐसी चीज़ों को हम दोनों ही अवॉइड करेंगे।
अनुराधा, एक आखिरी सवाल, जैसा हमने आपसे अभी बीच में पूछा था कि एजेंसी के सूत्र बता रहे हैं कि इस पर आपकी शादी पर विरोधी गैंग की बहुत पैनी नज़र है कि कुछ पैनिक करने की कोशिश करेंगे, संदीप को टारगेट करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि पहली बार संदीप जो है वो कहीं ऐसे पब्लिक भीड़ में शामिल होने आ रहा है खुद की शादी के लिए। इससे पहले हम हमेशा पुलिस और जेल की सुरक्षा के बीच में रहता है। आपको लग रहा है कुछ पैनिक ना हो इसको लेके?
हम तो पैनिक नहीं है, संदीप भी नहीं है, और जो डिपार्टमेंट है मुझे लगता है वो अपने बेस्ट ऑफिसर्स लगाएगा और उनसे बेस्ट कोई नहीं हो सकता, नहीं करने देंगे वो लोग कुछ, जहाँ तक मुझे लगता है। और अगर फिर भी कुछ होना लिखा है तो वो भगवान ने लिखा है और वो हमारा प्रारब्ध है, कोई दिक्कत नहीं उसमें।
शुक्रिया। तो ये थी Anuradha Chaudhary, lady don madam Minz, जिनकी शादी होने जा रही है और संदीप जो है महज कुछ घंटे के लिए अपनी ही शादी में शिरकत करेगा, उसके बाद वो वापस तिहाड़ जेल चले जाएगा। और अनुराधा चौधरी ने बताया है कि वो बहुत जल्द वकालत पूरी करके अपने पति का जो केस है, कानूनी लड़ाई है, वो खुद लड़ेंगी। कैमरा पर्सन बिमल के साथ आनंद तिवारी, News18 इंडिया, जठेड़ी गांव, सोनीपत।